नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी। हमारी नशे की एक आदत ना तो हमें बर्बाद करती है बल्कि हमारे पूरे परिवार को और कभी-कभी समाज में हमारे सम्मान को भी ख़त्म कर देती है। क्या आपके घर में भी कोई ऐसा व्यक्ति है जिसे गुटखा खाने की आदत हो, शराब पीने की आदत हो, सिगरेट पीने की आदत हो? और अगर आपका जवाब है हाँ राखी जी, तो ये वीडियो आपके लिए ही है। और हो सकता है ये वीडियो आपके लिए ना भी हो, तो इस वीडियो को अपने यूट्यूब चैनल पर या अपने व्हाट्सअप ग्रुप्स पर या अपने एफ बी पर शेयर ज़रूर करें, ताकि शायद किसी और का जीवन आपकी वजह से सुधर जाए। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी। इस वक्त आप अपना और मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं आज आपको ऐसे कारगर उपाय बताऊंगी जो शराब छुड़ाने में आपकी मदद कर सकते हैं। पहला उपाय सुनकर तो आप कहेंगे राखी जी हमें पता ही है, लेकिन फिर भी बताना तो पड़ेगा। सल्फर की दवाई देना शुरू कीजिए डॉक्टर की सलाह से जिनको शराब पीने की आदत है। सल्फर शराब को छुड़ाता है और अगर आपको लगता है आपके अपने शराब छुड़ाने के लिए सल्फर नहीं लेंगे तो अदरक, अदरक जो होता है, अदरक की जो चाय हम पीते हैं उसमें सल्फर होता है। सल्फर हमें, अगर आप उनको अदरक का अचार खिलाना शुरू करें, अदरक का रस शहद में मिलाकर देना शुरू करें, ऐसे जस्ट जर्नल फॉर दवाई, तो आप महसूस करेंगे कि कुछ दिन बाद उनकी शराब की, नशे की या सिगरेट पीने की आदत छूट रही है। किसी भी तरह से अदरक का इंटेक ज़्यादा कर दीजिए। और अदरक का इंटेक ज़्यादा तो कोई बुरी बात नहीं है, सब्जी में भी ज़्यादा डालिए, लेकिन अदरक फ़ायदा तब करेगा जब वो कच्चा खाया जाएगा या उसका रस पिया जाएगा। उससे बड़ी बात, अगर कोई आपका अपना है कि आप कहें नहीं मेरे पतिदेव ना छोड़ना तो चाहते हैं बट वो नहीं छोड़ पाते राखी जी, तो सबसे पहले उनकी मन की शक्ति को बढ़ाएं। मैं शायद ये टेबल अपने हाथ से ना उठा पाऊँ, लेकिन अगर 10 लोग मुझे कहें come on Rakhi come on, तुम कर सकती हो, तुम कर सकती हो, तो शायद मैं हिला पाऊँ टेबल को और आप मेरा मनोबल बढ़ाएं तो मैं उठा भी पाऊँ। आप समझ रहे हैं मेरी बात? तो आप कभी ये मत कहो अरे तुम छोड़ो, तुम्हारे बस की बात नहीं है, तुम झूठे हो, तुम बेकार हो, तुम, तुम्हें हमसे प्यार ही नहीं है, तुम्हें बच्चे, तो ये जो ताने औरतों की आदत है ना, ये मेलो ड्रामा बंद कीजिए और सामने वालों का मनोबल बढ़ाइए और उससे बोलो तुम कर सकते हो। सामने वाले की मन की शक्ति को तोड़िए मत, उसकी शक्ति को बढ़ाइए। थोड़ी देर सुख आसन पर जरूर बैठिए। अब ये सुख आसन क्या होता है ये आप YouTube पर जाकर देख लीजिए। YouTube पर अगर आप सुबह और शाम 5-5 मिनट सुख आसन करते हैं तो सुख आसन से शराब या किसी भी तरह के नशे की आदत छूटती है। आपको सबसे पहले सरसों का तेल अपनी नाक में डालना शुरू करना होगा। ये तो कोरोना के टाइम पर भी आपने कई लोगों से उपाय सुना होगा, जो लोग अपनी नाक में सरसों का तेल डालते हैं वो बहुत ज़्यादा शराब और नशे को छुड़ाने की एक, एक हैबिट बन जाता है। कर कर देखिए, मेरी बातें समझ नहीं आएगी। छोटे-छोटे अदरक के टुकड़े काटकर उसका अचार बनाकर या नमक काली मिर्च डालकर ऐसे व्यक्ति को दे दीजिए जिससे वो थोड़े-थोड़े देर बाद उस अदरक के टुकड़ों को नींबू डालकर उसे खाता रहे।
अगर किसी भी व्यक्ति की तंबाकू या किसी भी चीज़ की आदत नहीं छूट रही है तो आपको उसे तुरंत छुड़ाना है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको माँ दुर्गा का कवच पढ़ना शुरू करना है और उस व्यक्ति के नाम से संकल्प लेना है कि मैं अगले इकतालीस दिन तक इस कवच को पढ़ूँगी या पंडित जी से करवाऊंगी, और आप माँ दुर्गा इतनी शक्ति उन्हें दो कि वो ये जो है शराब पीना, सिगरेट पीना या गुटखा खाना छोड़ दें। और ऐसा व्यक्ति खुद भी अपने लिए कर सकता है, ज़रूरी नहीं है दूसरा करे। भैरव बाबा के मंदिर जाना शुरू कीजिए, भैरव बाबा की पूजा कीजिए और वहां पर शराब मत चढ़ाइए। दिल्ली के अंदर दो भैरव बाबा हैं, एक दूधिया भैरव बाबा हैं और एक शराब वाले भैरव बाबा हैं। आप अगर नहीं भी जा सकते भैरव बाबा के मंदिर तो आप केवल भैरव बाबा चालीसा पढ़ना शुरू कीजिए। लॉकडाउन में भी अगर आप हैं या आप कोरोना आपके एरिया में अभी है और आप मंदिर नहीं जा पा रहे तो आप घर में दुर्गा सप्तशती का पाठ कीजिए, दुर्गा कवच का पाठ कीजिए, भैरव चालीसा का पाठ कीजिए और मन ही मन में अपनी आत्मशक्ति को बढ़ाइए, क्योंकि इस वक्त शराब आसानी से बाजार में ड्रिंक्स मिल भी नहीं रही हैं। तो इस वक्त अगर अपने मनोबल को बढ़ाया, सुबह उठकर सूरज के दर्शन किए, सूर्य नमस्कार, सूर्य प्रणाम किया, तो आपकी ड्रिंक करने की आदत वैसे ही जल्दी छूट जाएगी। आपको गाय के घी का इस्तेमाल अपने खाने में बहुत ज़्यादा करना है और अपने सर पर गाय के घी की मालिश करनी है, इससे भी आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। अपने पेट पर आपको खासकर गाय के घी की मालिश करनी है, इससे भी शराब पीने की आदत छूटती है। आपको गाय का जो गौमूत्र है उसे घर के अंदर छिड़कना है और ऐसा व्यक्ति जिसे ड्रिंक करने की आदत है उसके पानी में गौमूत्र मिलाकर उसे पिलाने की कोशिश करनी है। आपको कोशिश करनी है कि अगर आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ रहती है तो आपको गाय की पांच चीज़ों का इस्तेमाल करना है। सबसे पहले गाय के बने हुए गाय के गोबर के बने हुए उपले पर घर में धूप देना शुरू कीजिए। गाय के दूध से बना, गाय का दूध पीजिए, गाय के दूध से बना हुआ पनीर या घी या दही का इस्तेमाल करना शुरू कीजिए। गाय का घी, उसका जो गाय का जो घी होता है उसे व्यक्ति जो ऐसा है जिसको नशे की आदत है उसे कहिए अपने उस उसे बहुत गुस्सा आता है, इरिटेट होता है वो अगर उसे ये चीज़ें खाने पीने को नहीं मिलती, तो उस दही को अपने सर पर लगाना शुरू करे। उसे आप ये बोलिए कि इससे तुम्हारे बाल अच्छे होंगे, लाओ मैं तुम्हारे सर पर लगा दूं, इससे तुम्हारा शुक्र अच्छा होगा, और जो कि होता भी है, और उससे नहलाना शुरू कीजिए। गाय के दूध से बने हुए घी को माँ दुर्गा के समक्ष अगर दिया जलाया जाए इकतालीस दिन और वहां बैठकर दुर्गा सप्तशती या दुर्गा कवच का पाठ किया जाए और मन में ये संकल्प लिया जाए। देखिए, अगर आप ये कहें आप शराब छोड़ ही नहीं सकते तो एक कुदरत का एक बस एक कुदरत का इशारा होता है, इंसान बहुत कुछ छोड़ देता है। हमने अपने रिश्तेदार छोड़ दिए, घर बार में अंदर सब आकर बैठ गए, काम धंधे सबके बंद हो गए, लोगों ने कई दिनों तक कोरोना के चक्कर में ड्रिंक नहीं की और आज भी नहीं कर रहे हैं, कई लोग ड्रिंक्स नहीं अवेलेबल हो रही हैं।
अगर ये मौका ईश्वर ने आपको दिया है तो अपनी इस बुरी आदत से बाहर निकलने की कोशिश कीजिए और प्लीज़ अपनी मदद कीजिए, क्योंकि ये इतना बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है कि आप ड्रिंक को छोड़ नहीं सकते। लेकिन ये भी यथार्थ सच है कि भगवान ने बुद्धि हमें सबसे ऊपर दी है। सबसे पहले हम सोचेंगे छोड़ने का, तभी हम छोड़ पाएंगे। हमें अपना दृढ़ निश्चय करना होगा और एक बात, परिवार को ताने देने की जगह पर मनोबल बढ़ाना होगा। रूह अफ़ज़ा पी लीजिए, कोल्ड ड्रिंक पी लीजिए, चाय पी लीजिए। आप अगर जिस दिन ये सोच ले कि कोई बड़ा काम नहीं है, ये मैं कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, तो आप दिल से उसे कर सकते हैं। ज़िंदगी ना मिलेगी दोबारा, एक बार ज़िंदगी मिली है, क्या वो नशे में ख़राब करने के लिए मिली है? और कौन सी चीज़ इतनी बड़ी हो गई जो मेरे साथ पैदा होकर बाहर आई थी? क्या मैं जब पैदा हुई थी तब शराब, सिगरेट या गुटखा खाता था या पीता था? नहीं ना। ये आदतें मुझे बाद में लगी हैं। तो अगर ये आदत लगी है तो ये आदत ख़त्म भी हो सकती है, छूट भी सकती है। बस सोच को ज़रा सा अच्छा करने की ज़रूरत है। फिलहाल दीजिए इजाज़त, अपना और अपनों का ध्यान रखिएगा। मैं आप सबसे बहुत प्यार करती हूँ। Please take care yourself and love you guys. जय माता दी।